टेन थाउज़ेंड कैपिटल को कैसे मैनेज करें ट्रेडिंग के लिए? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है बिकॉज़ बहुत सारे लोग हैं जो five thousand, ten thousand, fifteen thousand से ट्रेड करते हैं। सबसे पहला आपको रूल रहेगा one trade a day because over trading करने से आप अपने जो लॉसेस है वो बढ़ाते जाते हो and end up fifty percent, sixty percent drawdown पे कर देते हो, ठीक है। सेकेंड रूल रहेगा कि जो टारगेट्स है वो आपको सिक्स हंड्रेड से लेकर एट हंड्रेड के आसपास आपको प्लान करने हैं ऑन एन एवरेज। इससे क्या होगा, आप कंसिस्टेंस प्रॉफिट बुक करते जाओगे। आपको यहाँ पे होल्डिंग वाला नहीं जाना है, होल्डिंग वाले ट्रेड्स नहीं पकड़ने, ठीक है। थर्ड रहेगा आपका स्टॉप लॉस फिक्स रहना चाहिए, स्मॉल स्टॉप लॉस रहना चाहिए जो कि अराउंड 400 से 500 होना चाहिए। सो ये तीन रूल्स रहेंगे आपको, अगर आप इस सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करो तभी आप अपना अकाउंट ग्रो कर पाओगे।